नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं jyotish disha satya ki raah स्पेशल। मैं हूं आपके साथ आचार्य संतोषी। बताते हैं अब एक ऐसी जानकारी जो आपके दिलों की धड़कन को बढ़ा देता है। एक सामान्य धारणा के अंतर्गत हम बताएंगे कि आपकी प्रेमिका या आपके प्रेमी का घर आपके घर से किस दिशा में है और अगर उस दिशा में है तो आपके प्रति उसका भाव कैसा होगा। अब जैसे मान लीजिए कि आपके घर से पूरब दिशा में आपकी प्रेमिका, आपकी आधुनिक भाषा में कहा जाए तो girlfriend का घर है पूरब दिशा में, तो आपकी प्रेमिका आपके प्रति काफी समर्पित रहेगी, काफी आपके विषय में वो सद्विचार रखेगी, आपके प्रति लॉयल रहेगी। लेकिन आपकी प्रेमिका के घर से, वो भी ये वीडियो देख रही है तो अब उसको भी बता दें हम, अगर आपकी प्रेमिका के घर से आपका घर पश्चिम हो गया तो ऐसा प्रेमी उसकी तुलना में कम लॉयल रहेगा, कम उसके लिए सोचेगा, कम उसके लिए विचार करेगा, सेल्फिश रहेगा और धोखा देने की संभावना प्रबल रहेगी। यद्यपि ये दोनों स्थितियां आपको अपने भाग्य और पंचमेश के आधार पर मिल रही हैं, लेकिन फिर भी आज हम आपको बता रहे हैं। तो पूरब दिशा के प्रेमी और प्रेमिका के विषय में हमने बताया कि अगर आपकी प्रेमी या प्रेमिका का घर आपके घर से पूरब है तो आपके लिए यह एक बहुत प्यारा संकेत है, बहुत शुभ संकेत है, बहुत बेहतरीन संकेत है। लेकिन अगर आपकी प्रेमी या प्रेमिका का घर आपके घर से पश्चिम है तो अच्छी बात नहीं है, तो अच्छी बात नहीं है। अब बताते हैं कि अगर पूरब के बाद पश्चिम दिशा का है तो क्या स्थिति रहती है। जैसा कि हमने बताया, पश्चिम वाले प्रेमी प्रेमिका की तरफ अगर आपका प्रेमी या आपकी प्रेमिका पश्चिम दिशा में रहती है, चाहे पीजी में रहती हो, चाहे अपना घर हो, चाहे हॉस्टल में रहता हो, चाहे अपना घर हो, किसी भी रूप में आपकी रिहाइश से उसका रिहाइश अगर पश्चिम है तो ऐसा इंसान आपको कभी भी धोखा दे सकता है। सावधान रहिएगा, सतर्क रहिएगा। अगर पश्चिम में है, हंड्रेड परसेंट याद रखिएगा ये।
आप पकड़ लें अलग बात है, ना पकड़ पाए अलग बात है। आप हमको आलोचना में ये ना लिख दीजिएगा कि हमारा तो ऐसा है, पंडित जी आप गलत हैं, हमारा तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि मैं गलत रहूं। आपको पता नहीं है वो अलग विषय है। शास्त्र कहाँ, अनुसंधान कहाँ, शोध कहाँ गलत हो सकता है। अब उत्तर दक्षिण का बता दें हम, पूरा पश्चिम हो गया, उत्तर दक्षिण का। अगर आपकी प्रेमिका या प्रेमी का घर आपके घर से दक्षिण पड़ता है, साउथ में, तो वहां से आपको बहुत मानसिक तनाव मिलने वाला है। आए दिन झगड़ा, लड़ाई, नोक झोंक, फालतू की चीजों को लेकर शक नहीं रहेगा, शक नहीं रहेगा तो भी, शक है तो, तो बहुत बड़ी बात है, शक नहीं है तो भी झगड़ा जबरदस्ती का। आपने पांच बजे मिलने के लिए बुलाया था, पाँच तीस हो गया तो तीस मिनट लेट होने की वजह से अचानक मामला इतना उलझ जाएगा कि हफ्ता भर बोलबे नहीं करेंगे। अगर दक्षिण में है तो दक्षिण वाले प्रेमी और प्रेमिका लोग बहुत अच्छे नहीं होते हैं, वो झगड़ालू प्रवृत्ति के हो सकते हैं। आपसे बात बात पर तुनकेंगे, बात बात पर लड़ेंगे, बात बात पर झगड़ेंगे, स्थितियां बहुत बिगड़ जाएंगी। किसी न किसी को हमेशा मीडिएटर की भूमिका निभानी पड़ेगी, दोस्त को, किसी सहेली को, कि चल यार पैचअप कर ले, पैचअप कर ले, पैचअप कर ले। और कई बार तो यही वजह ब्रेकअप का भी कारण बन जाता है दक्षिण वाले से। अगर आपका प्रेमी या प्रेमिका आपसे उत्तर दिशा में है तो बहुत स्वार्थी रहेगा, उसको अपना कोई ना कोई स्वार्थ हमेशा निहित पाएगा, वो कोई ना कोई स्वार्थ है, रुपए पैसे का, शॉपिंग का, या एक इमोशनल अटैचमेंट का, भाई हम जो है, या केयर का कि कोई तो है जो ख्याल रखता है, कोई जो है जो ख्याल रखती है, उत्तर वाला। तो ये मामला यहाँ पर भी बहुत अच्छा नहीं है। तो सबसे ज़्यादा वो भाग्यशाली हैं जिसके प्रेमी या प्रेमिका का घर उसके घर से पूरब है। उन सबको हमारी बहुत सारी शुभकामनाएं और बाकी के लिए हमारी बहुत अच्छी सी सिंपैथी, आपके प्रति हमारी सहानुभूति है। ईश्वर आपको भी ऐसा कोई प्रेमी या प्रेमिका दे जो आपके घर से पूरब दिशा में रहता हो। बहुत शुभ किया, बहुत शुभकामनाएं आप लोगों के उज्जवल भविष्य के लिए, अच्छे प्यार के लिए, अच्छे मोहब्बत के लिए। आप लोग का प्यार हमारे लिए भी बहुत अच्छा है। आप भारत के, भारत के किसी भी देश के कहीं से भी हैं, आपके हम दिलों में हैं और दिल में कोई भी उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम नहीं होता। तो हमें जो प्यार आप लोग दे रहे हैं, आप लोग दे रही हैं, उसके लिए हम आप सबके लिए नतमस्तक हैं, शुक्रगुजार हैं। ईश्वर आप लोग का प्यार यूं ही हमारे लिए बनाए रखे और हमारा हमेशा प्यार आप लोग के लिए यूं ही बढ़ता जाएगा पूनम की चांद की तरह। बहुत बहुत शुक्रिया। करवा चौथ के सारे वीडियोस पहुंच चुके हैं आप सब तक, भाई दूज वाला भी आप सब तक पहुंच चुका है और ख़ास तौर पर दीपावली वाला भी पहुंच चुका है। बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। लुधियाना, अमृतसर, चंडीगढ़, तीन शहर जल्दी मिलने आइएगा, हम इंतज़ार करेंगे। और हैदराबाद, बैंगलोर, अहमदाबाद, इन शहरों के लोग भी जल्दी जल्दी मिलने। बाकी सारा प्लेट आपके बीच बीच में चल रहा है, उस पर भी डिटेल्स लिखा है। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य santoshi ji के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है। एक और दो अक्टूबर चंडीगढ़, तीन अक्टूबर लुधियाना, चार और पाँच अक्टूबर अमृतसर, दस और ग्यारह अक्टूबर अहमदाबाद, सत्ताईस और अट्ठाईस अक्टूबर पटना, उनतीस और तीस अक्टूबर लखनऊ, इकतीस अक्टूबर इलाहाबाद, ग्यारह और बारह और तेरह नवंबर बेंगलुरु, पच्चीस और छब्बीस और सत्ताईस नवंबर नागपुर, एक और दो दिसंबर पुणे, तीन और चार और पाँच दिसंबर मुंबई, पंद्रह और सोलह और सत्रह दिसंबर कोलकाता।
अधिक जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.